इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बॉल सीदा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं फील्डर है कवर बर जो मदद इस गेन बाज को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा अब पता नहीं भाईया यह गेंद कहां जाएगी बदकिस्मत रहें वहाँ बॉल सीदा फील्डर के हाथ में आकरामा कप्तानी अधिर एक फील्डर तीज गच के दाइरे के अंदर पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहाँ यह तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में खेम दिया है गाप में और यह एक रांड दूसरी ओवर की शुरुआत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेनबास को इस शुर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए है आज यहाँ बदकिस्मत रहें वहाँ बॉल सीधा फील्डर के हाथ में दिरे वाला कुमेगा बड़ी आलीव पर लेबास की बड़ी आलीव पर लेबास की गैप में खेलने का प्रियास लेक इंफील्डर मिले वहाँ पास स्पिनर को लाए गया अटैक में देखते हैं स्पिच से कितना लाब उठाते हैं बड़ी बास अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए फील्डर के बाजू से रन चुरा लिया इन्होंने रनिंग बिट्वीन दो वेकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बाजों के बीच इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहां ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां मानों सिर्फ चौको और चको में ही दिल्चेस्पी रखते हैं बहुत लै में नजर आ रहे हैं यह बड़िया रणिंग अधभूत रणिंग बहुत ही बड़िया तालमेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रणिं मिट्वीन दे विकेट्स बहुत ही नजजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रणिंग यह एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे गैप में खेल दिया है यहाँ और यह चार रण दूसरे छोर से तेज गदी के गेन बस को लाया गया है बैटिंग बाउर ने की समापती फील्डिंग टीम अब दो से ज़ादा फील्लर डाइरे के बाहर रख सकती है बल्लेबाज ने इस देख को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया च्छक्का दर्शक यहाँ बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहुत उच्साहित सीधा फील्लर के पास बल्लेबाज सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को जब ज़ादा फील्लर बाउंडरी की रक्षा कर रहे हो न तो बल्लेबाज को सिंगल्स तोफे के रूप में मिलते हैं ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबाज को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया जो मदद इस गेनबाज को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बहुती अलग किसम की फील्ड लगाई है यहाँ कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्लेबाज जिस तरह की शौट पिछ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गैप बास अकसर बल्लेबास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बहुत ही कॉन्फिटेंट अपील यहाँ बॉलर की और अमपाइर नॉट आउट देते हुए डज़ी की मामला हो सकता है यहाँ बहुत ही बड़िया अपील की थी और मुझे तो लगता है के रिवीव जरूर लेंगे वर टो लिव मनों वर्हु कैरा तो लीव, घथैटेन आपालीय। यह, अव छिट स्थ्याक को Health बहुत वर्पर्टेरी यह दो साभी पसेखेड लिवापश। मु मैं, दो कर व्वल के विवाशू के छोबिय। एक लंबा रास्ता तैय कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए बल्लेबाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार अफ़तार बड़ी गेंद इसके जाल में से निकलना मुश्किल है ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी और ये शॉट बस एक रहन ही निकाल पाए डीप पॉइंट टो फील्डर लगाया है कप्तान ने सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे है तेज गदी के गेंद बाजों को काफी असानी से खेले इन्होंने बहुत युंदा शॉट छेरन के लिए अच्छ निया शॉट पहतरीन बल्ले बाजी बल्ले बाज द्वारा शॉट जबर्दस शॉट गेंद बाजी में परिवर्तन तेज गेंद बाज को अक्रमन के लिए लाया गया है बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही बढ़िया धन से खेला सिंगल के लिए गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे हैं नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए ये स्पिनर्स के सामने विक्राल रूप धारन कर लेते हैं बहुत ही अच्छी ठाल मेल दोनों बल्ले बाजों के बीच में बढ़िया राणिमी टू इंद विकेट्स अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए बल्ले बाज की आँखे तो जील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बाज के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेले का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे गेन बाजी में परिवर्तन टेज गेन बाज को आक्रमन के लिए लाया गया है यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेन बाजी करने के लिए गेन बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी खेला तो यह बड़िया है लेकिन अंदरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए डीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने जो मदद इस गेन बाज को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे है इस पिच पर शोर्ट पिच गेन बाजी करना काफी अच्छा विकल्प रहेगा सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान बड़े चोकनने रहते हैं अपनी फील्ड प्लेस्मेंट्स को लेकर खेला तो ये बढ़िया है लेकिन अंदरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहां गेन बास को पले बास बहुत आसानी से उन्हें चोके चख्खे लगा रहे है टीप पॉइंट टे फील्डर लगाया है कप्तान ने बॉल सीदा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा गेंड भी पड़िया और छोड़ा भी अच्छा यह स्पिनर्स के सामने प्रिकरा तो धरत कर लेते हैं सीदा फील्डर के पास बल्ले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को कप्तान बड़े चौकनने रहते हैं अपनी फील्ड प्लेस्मेंट्स को लेकर बहुती बड़िया पिछ रही है यह शुरुआत में गेंड बास को मदद जरूर मिली लेकिन अब बल्ले बाजी के लिए एक दम अनुकूल है बहुती बड़िया धंसे खेला सिंगल के लिए बड़िया लीग मुश्किल में परते अगर वो खिलने की कोशिश करते हैं इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंड बाजी करनी होगी यहां फील्डर है कवरबर उठा दिया है शे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि यह छे रन है एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे हब हमें गेंड और यह आओ सीधा फील्डर के हाथ में कैश दे बैठे यहां बल्ले बाज एक लंबा रास्ता तै कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए बहुत ही खराब शॉट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाए ना टाइम और सीधा फील्डर के हाथ में कैश दे बैठे बल्ले बाज अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए बदकिस्मत रहे हैं वहाँ बॉल सीधा फील्डर के हाथ गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं अमपार का इशारा वाइट बॉल अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहाँ गेंदबाज को बल्ले बाज बहुत असानी से उन्हें चौके छक्खे लगा रहे हैं अमपार के से लाखा ने में परियुत अच्णिन चली जरूरत है यहाँ परिवर्तन लाफिर्तन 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 अपनी से लाइचर है अमपनी तो यहाँ अवाँ दूसरी ओवर की शुरुवात यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है ओहो हो उठा के खेल दिया है और यह सीधा बाउंडरी के पार बहुत लै में नजर आ रहे है बहुत ही बड़िया कैच फिल्डिंग को जाज बहुत खुश होंगे इस प्रदर्शन से बहुत ही निराश लग रहे है बहुत ही तेज तरार कैच जरूर था पर यहाँ गेन बाज की तारीफ करनी होगी बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बहुत ही आकरामक बल्ले बाज है यह विश्व क्रिकेट में एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके है लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी उटा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह चेरन चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए इस पारी की आखरी गेंद आती हुई उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका अध्बुत परदर्शन फील्डिंग साइट द्वारा कप्तान ने अच्छे शेत रक्षन लगाए थे और गेन बाजो